पुछ दिन के लिए लॉक्डाउन किया जा सकता है उत्राखन जो यहां CM320 जिंग डावत ने जुरुत बढ़ने पर कुछ दिन लॉक्डाउन के स्तंकेत दिये हैं जनता कर्फ्यू के मद्दे नसर आज अपने सिरकारी आवास पर ही CM320 जिंग डावत मौझूद है CM रावत ने जनता कर्फ्यू के सफलता पर यह सिंदेश भी दिया है उन्होंने कहा है कि हम ऐसे ही कोरोना को हरा सकते हैं हमें सबको हम सबको अपने स्तर पर आइसोलेट होना होगा तभी हम इस वाइरस को हरा सकते हैं इसकी उस चेन को तोड सकते हैं जो तेजी के साथ पैलती जा रही है आगे बढ़ती जा रही है और इंफेक्शन इस वाइरस का लगातार तमाम लोगों को अपनी पंचपेट में लेता जा रहा है शीम ने इस दोरान करती अफी लोगडाण के स्थिटी में दिहारी मजदूरोग की भी चिंता जताई है तो कहना है कि जल्दी ही दिहारी मजदूरोग के लिए फैसला लिया जाएगा लेकिन अगर उत्राकंड में इस तरह की लॉक्टाइन इस इत्रिक्री एक्स होती है तो फिर वहां पर भी दियाली मजदूरों का ध्यान रखा जाएगा CM320 नहीं ये साफस्वश्ट कह लिया है राजमे कादिस आमगरी और अबश्चक सेवाव में कमी नहीं आने दी जाएगी ये कहते हैं कहीं न कहीं दियाली मजदूरों की चिंता को भी CM320 नहीं कम करने की कोशिश्ट की कि मैं प्रदेश वासियों से कहना चाहूंगा कि जिस तरह से आज उन्होंने संयम के साथ प्रदान मंतिर जी के आवभान को सुषिकार किया जनता करफ्यू जनता के लिए लागू किया अब मुझे विश्वास है कि हम कैरणा से बहुत अच्छी तरह लड़ाई लड़ सकते हैं लड़ाई हम जीत सकते हैं और जिस तरह से हमारे व्यापारी बर्ग ने जिस तरह से ह करमचारियों ने हमारे नगर निकाय के करमचारियों ने जो प्रयावरन मित्र जिन को हम कहते हैं जिस तरह एक से उन्होंने आज इस मौके पर अपना युगदान दिया है निश्चित रूप से मैं उनकी प्रसंसा करना चाहूंगा लेकिन मैं परदेशवासियों से यह भी कहन हुआ है देश में मानने प्रधान मंतिजी के आववान पर लोगों उसको स्विकार किया है हमको अगर आवसरता पड़ी और समय करें तयार रहना चाहिए यह भी आसुत करना चाहूंगा कि किसी तरह की कमी खाद्यान की कमी हो और सभियों की कमी हो हम नहीं होने देंगे और आव सकता पड़ी तो हम उनके घरों तक पहुचाने का काम करेंगे जो हमारे मजदूर हैं जो रोज मर्रा की कमाई करके ही जिनका साम का भोजन कर पाते हैं उनके लिए भी हम लोग बहुत जल्दी एक दो दिन में फैसला लेंगे हम किसी को भी सराजे में भूका नहीं रहन हैं लोग लेकिन वो लोग जिने बहुत आवश्यक काम था स्वास्तविभाग पुलिस कर्मी और मीडिया कर्मियों के अलावा सभी लोग अपने अपने घर में ही दिखाई दे रहे हैं तेरा दून के हाचो रहे पर हर सड़क पर सन्नाटा ही सन्नाटा दिख रहा है जो लोग अपने अपने घरों में सुभा से आई से लेचित हैं कि अब कर आई अब को दिखाते हैं देहरादून से एडिटर पहीम तन्हा की एक खास रिपोर्ट कि देहरादून में जंता कर्ष्यू का पूरा असर देखने को मिल रहा है हर चुरहा हर बाजार और हर मुखे समार्गों पर सन्नाटा पस रहा है हम यहां जहां खड़े हैं यह धरमपूर से रिंग रोड की तरफ सड़क जाती है और यहां पर यह जो चुरहा है इस चुरहा नहीं तो दूर दूर तक सन्नाटा है यह सड़क सीधी रिंग रोड की तरफ जाती है और अगर हम इस तरफ देखें तो यह डालन वाला और पुरा जो राजपूर रोड से आगर जाकर के मिलती है यह फिर धरमपूर और क्लॉक टावर घंटा घर के लाके के लिए चली जात लेकिन यहां पर लोग नहीं हैं और दूसरे चराहों के हमने दूसरी जगाओंपर भी देखा है देरादून में तमाम जो जनता कर्फयूह मैं वह एक तरीके से लगा हुआ है और चनता खुद ही मर्जी से कर्फयूह को अन्जام दे रही है किसे भी तरीके से लोग जो है वह घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं कुछ कदुखा जरूर लोग निकल रहे हैं और जो नगर निगम ने शाफाई की विस्था कि सेनिटाइजिशन की वो तमाम अभियान चल रहा है लगातार हम देख रहे हैं हमार साथ यह साथ ही जुड रहे हैं यहां से निकल रहे हैं तो जनता कर्फियों आप कहां जा रहे हैं मैं अभी जोगी वाले से डालन वाले जा रहा हूं और कुछ इमर्जनसी काम था इसलिए ज आप सुबा से घर में थे परिवार को लोगर पे हैं सब सब घर पे हैं कोई भी भार नहीं निकल ला है इवन जो खाद्य सामगरी है जो दूद वाले हैं उनको भी वापस बेजा है हमने कि मलब इस तरीके से कोरोना चल रहा है तो बीमारी से बसने के लिए और अभी प्राइम मिनिस्टर के रूल्स को फॉलो करना है और आम जनता जो इस समय पीडित है मलब कुछ लोग जिन में संक्राम के पाए तो मलब यह चेंड जल्दी से जल्दी तूड़ जाए और मलब इसका जो है असर खतम हो जाए चलिए हम भी कहेंगे आप से कि आप अपना काम अधिकारी सारे अब आवास पर हैं यानि किसी भी तरीकी की कोई एक्टिविटी ना तो पोलिटिकल न सोचली कोई किसी तरीकी की नहीं यहां तक कि सारा बाजार बंद लोग बहुत अच्छी तरीके से इसको फॉलो कर रहे हैं जनता के दौरा खुद के लिए अपने लिए की यह करशoo लगाया गया है और इसका पूरा असर देखने को देरादून में मिल रहा है कि अगय मोग अपने घरों को सुनितारी रहे हैं मुख्य देरा इसको पर पानी सब्सक्राइब पर प्रप पर राइब है उसके लिए आ रहा है कि दूसरा आदमी आ रहा रहा है उसे इसके लिए कर रहे हैं घर का मुखे दर वाजा ऐसा होता है कि कोई भी आता है कई बार जो आप कहने नहीं आ रहा होता पड़ोसी के आ रहा होता पर वो नौक करके कुछ चीज पूछता या ड्रेस पूछता है अगब डाला है और दूद वाला रहा है तो इसलिए इसको करा जा रहा है तो मैं रूज सुबेश शाम तीन बार तो करता हूं आज जनता करिक्षू है कहीं बाहर अगर अपने घर के दर्वाजों को खुद भी सरक्षब हो रहे हैं और इस बात को बहुत भी समझ रहे हैं कि जिस तरह खतरनाक है कोरणा वारस उससे बचाओ को लेकर के उतनी ही बहुत शिद्दत के साथ कोशिश करने की जरुवत है और लोग खुद तो करी रहे हैं दूसरों को भी इस तरह का इतियाद बरतने की सला दे रहे हैं बाहराल उमीद की जानी चाहिए कि जो कोरोना की चेन हैं संक्रमन की चेन हैं यह आगे ना बढ़े और यहीं क कि यहीं रूख जाए लोग इसमें अपनी पूरी जो सयोग है अपने जो तरीके हैं तो तरीके हैं चाहिए उपाए हैं साफधानी के वो बरत रहे हैं फ़हीं तना नियूस बन इंडिया देरादूर तो चले इसे के साथ इस बुलेटीन में फिलाल पेज एतना ही वक्त एक ब्रेका है